Hello everyone, welcome back to Somya classes. तो आज इस वीडियो में मैं लेकर आई हूं आपके लिए दिवाली बोनस और DA की न्यूज़ को, क्योंकि इस बार जो है आपको एक साथ दोनों चीज़ें मिलने वाली हैं। तो क्या है पूरी खबर, देखते हैं फटाफट इस वीडियो में, बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं अपना वीडियो। तो दोस्तों, अक्टूबर का महीना शुरू हो चुका है और अक्टूबर का महीना शुरू होते ही जो है हमारे फेस्टिवल हैं वो स्टार्ट हो जाते हैं, जिसमें कि सभी कर्मचारी होते हैं, जो खासकर जो गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ होते हैं, उनको अपने दिवाली के बोनस का बहुत ही बेसब्री से इंतज़ार होता है। उसमें भी स्पेशली वो जो कि न्यू रिक्रूटमेंट होती हैं उनके लिए। तो इस बार जो है आपका आपका दिवाली बोनस कितना आएगा, कब आएगा और DA का क्या चल रहा है, क्या न्यूज़ है, वो सारी मैं आपको यहाँ पर बताऊंगी। तो अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं, वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना ज़रूर करें, इसको बिल्कुल भी ना भूलें आगे आने वाले सभी वीडियोस को पाने के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ बात कर लेते हैं हम DA की। तो DA जो आपका इंक्रीज होता है वो आपका जुलाई के माह दो बार होता है, आप सभी जानते हैं, जनवरी में और जुलाई में। जुलाई का जो होता है वो सितंबर एंड तक हो जाता है और जो जनवरी का है वो भी आपका जो है वो फैब तक हो जाता है। लेकिन इस बार जो है 2023 में जुलाई से अब अक्टूबर आ चुका है, लेकिन फाइनल मेमोरेंडम जो है अभी तक नहीं आया है आपके DA हाइक का, ठीक है। जो कि आपका इस बार वैसे पूरी रिकमेंडेशन जो है आप जानते हैं कि महंगाई इंडेक्स के अकॉर्डिंग जो है DA जो है वो 3 से 4% ही बढ़ना है, ठीक है, बहुत ज़्यादा तो बढ़ना नहीं, यही बढ़ना है। तो इसका जो फाइनल आपका मेमोरेंडम है वो आ, बिल्कुल आ, आने ही वाला है और इसके साथ जो है आपका जो DA है वो 42 से बढ़कर जो है वो 46% हो जाएगा, ठीक है। तो ये है अभी फिलहाल। और इसके अलावा आप बात कर लेते हैं हम दिवाली बोनस की। तो ये दोनों न्यूज़ जो है आपको बिल्कुल एक साथ देखने को मिल सकती हैं विद इन 15 डेज, ठीक है। तो अब जो दिवाली बोनस है वो कब, कितना और किसको मिलेगा, कौन एलिजिबल है, इसके लिए भी फटाफट हम देख लेते हैं। तो सबसे पहले आप ये जान लें कि दिवाली बोनस के लिए जो हमारा अकाउंटिंग ईयर होता है वो प्रीवियस ईयर होता है, यानी कि 2023 में अगर आप बोनस के लिए एलिजिबल हैं तो उसके लिए, या फिर आप चाहते हैं या आप सोच रहे हैं कि आपको दिवाली बोनस मिलेगा क्योंकि इस साल आपने पूरा, पूरा सर्विस आप कर रहे हैं, ठीक है, लेकिन इसका जो अकाउंटिंग ईयर होता है वो प्रीवियस होता है। 2023 में बोनस पाने के लिए आपकी 2022-23 की सर्विस को काउंट किया जाएगा, जिसमें कि आपका एक सॉरी 31 मार्च 2023 तक जो है आपकी जो सर्विस है वो आपकी 6 महीने की अगर पूरी हो चुकी होगी तो बिल्कुल आप जो है 2023 में दिवाली के बोनस के हकदार होंगे, ठीक है। तो सिंपल अगर मैं इसको बताऊं तो यदि आपने 30 सितंबर 2022 से पहले ज्वाइन किया है तो आपको जो है 100% दिवाली का बोनस इस बार मिलेगा, ठीक है। काफ़ी सारे जो मेरे प्रीवियस वीडियो पे कमेंट थे दिवाली के, तो वो आए थे कि भाई इस बार दिवाली बोनस मिलेगा, या जो न्यू रिक्रूटमेंट्स होती हैं उनके ज़्यादातर सवाल होते हैं कि उन्हें दिवाली का बोनस मिलेगा या नहीं मिलेगा, ठीक है। तो ये वाली चीज़ें हैं, या कितना मिलेगा वो भी मैं आगे आगे आपको बताऊंगी क्या इस बार दिवाली का बोनस बढ़ा है या नहीं, ठीक है। तो इसके लिए मैंने आपको बता दिया, अगर आपकी सर्विस को 31 मार्च 2022 तक जो है वो 6 महीने पूरे हो चुके हैं, तो आपको जो है वो दिवाली का बोनस मिलेगा। ठीक, अब बात कर लेते हैं कि आ, सबसे पहले तो जो वित्त मंत्रालय का मेमोरेंडम है फाइनल वाला जो अभी तक वो आपका आ, जो आपका आ जाएगा अभी, ठीक है, तो उसके अकॉर्डिंग आपका कितना जो है वो बोनस होता है, वो है आपका, आप जानते ही होंगे जो पुराने कर्मचारी हैं, सात हज़ार रुपये मासिक वेतन के हिसाब से जो आपका थर्टी डेज़ का ये कैलकुलेट करते हैं वो आपका सिक्स नाइन ज़ीरो एट होता है, यानी कि आपका जो दिवाली का बोनस है वो आपके अकाउंट में six nine zero eight rupees credit होगा। ठीक है, अब इसमें जो बढ़ोतरी की लोग क्वेश्चन कर रहे थे कि, कि इस बार भाई जो है बोनस वो बढ़ेगा, तो देखिए जो दिवाली का आपका बोनस है वो पिछले आठ नौ आठ सालों से नहीं बढ़ा है। फोर्टीन फिफ्टीन दो हज़ार चौदह पंद्रह में जो है ये आपका बढ़ा था और अब तक जो है वो वही चल रहा है। तो देखते हैं कि ये नेक्स्ट कब बढ़ेगा। तो फिलहाल तो अभी आ, कोई ऐसी न्यूज़ है नहीं, अगर ऐसी कोई न्यूज़ होगी इस बार उम्मीद लगाई जा रही है कि शायद जो है वो बोनस बढ़ सकता है, क्योंकि नेक्स्ट ईयर जो है वो आपके इलेक्शन भी हैं, आप जानते ही हैं, तो ये सारी चीज़ें इलेक्शन पे डिपेंड भी करती हैं। ठीक है, तो आ, बाकी जो है रिटायर्ड एम्प्लॉयज़ के लिए आ, वो एलिजिबल है या नहीं, तो अगर वही इसमें सेम आपका लागू होगा रूल जो है, यदि आप जो है 31 मार्च 2023 तक प्रीवियस सर्विस जो आपकी थी वो विदाउट एनी ब्रेक आपके सिक्स मंथ थे, तो आप बिल्कुल एलिजिबल हैं दिवाली के बोनस के लिए, चाहे आप रिटायर हो चुके हैं उसके बाद भी। उसके बाद होते हैं हमारे, जैसे कि मैं टीचर एज अ टीचर हूँ प्रोफेशनली, ठीक है, तो अगर बहुत सारे जो टीचर्स हैं या फिर जो एम्प्लॉयज़ हैं वो ये कमेंट करते हैं कि जो गेस्ट टीचर्स हैं या कॉन्ट्रैक्ट टीचर्स हैं क्या वो एलिजिबल हैं, तो मैंने वही यहाँ पे आपको बताया है कि सिक्स मंथ्स की रेगुलर सर्विस जो है हमें चाहिए होती है। तो जो कॉन्ट्रैक्चुअल स्टाफ होता है या फिर जो आपके गेस्ट टीचर्स होते हैं या गेस्ट स्टाफ होता है, उनकी जो सर्विस होती है वो ब्रेक होती है, क्योंकि उन्हें जो डेली का अमाउंट उनको मिलता है, डेली वेजेस वाले उसमें आते हैं, ठीक है, तो उसमें आपकी जो आप छुट्टी होती है कुछ होता है तो आपकी सर्विस ब्रेक होती है, तो इस वजह से इस रूल के अकॉर्डिंग जो है आप दिवाली का बोनस आपके आप उसके लिए एलिजिबल नहीं हो पाते हैं। ठीक है, तो आई होप यहाँ पे दिवाली के बोनस और DA से जुड़े मैंने सारे जो है जो चल रहा है जो न्यूज़ है वो मैंने सभी आपको दे दी है। तो आई होप इस महीने के अंदर हमें दोनों ही चीज़ें देखने को मिलेंगी। और एक सवाल और था कि जो मैम जुलाई का बढ़ता है तो अब बढ़ेगा तो पुराना कैसे होगा, तो भाई जब अक्टूबर में अब जब अनाउंस होगा फाइनली मेमोरेंडम आ जाएगा, तो दिवाली से लेके अक्टूबर तक का आपका जो एरियर होगा आपकी सैलरी के अकॉर्डिंग आपके DA का वो आपके अकाउंट में आ जाएगा। ठीक है, तो सिंपली ये होता है। ठीक है, अगर आपके मन में और भी कोई सवाल है दिवाली के बोनस और आपके जो है वो DA से जुड़ा हुआ तो या फिर आपकी सर्विस से कोई जुड़ा हुआ, तो बिल्कुल आप नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तो ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए मिलते हैं हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में।